मोदी सरकार ने यूनाइटेड नेशंस में कहा है कि bitcoin जो है उसका इस्तेमाल कई भारत विरोधी संस्थाओं, व्यक्तियों, समूहों के द्वारा किया जाता है। मैंने कहा कि ये संयोग है या प्रयोग, अगर मैं मोदी जी की भाषा का इस्तेमाल करूं। 704 मिलियन डॉलर के बिटकॉइंस ट्रांसफर होते हैं। सरकार बदल गई, आपने धोखे से सरकार बना ली। इतना बड़ा घोटाला हो जाए bitcoin का, देश का सबसे बड़ा आजादी के बाद जब से bitcoin शुरू हुआ होगा, और प्रधानमंत्री कहें कि आप कुछ नहीं, आप आराम करिए, मौज करिए, कि वो 2014 के बराबर एक्साइज शुल्क कर दें तो 35 रुपया लीटर डीजल और 45 रुपया लीटर पेट्रोल पूरे देश में हो जाएगा, किसी प्रांत को कुछ कहने की जरूरत ही नहीं। 100 सिगरेट आप पिए, इस प्रकार का माहौल है अगर आप बाहर हवा में सांस लें तो। सरकार से यह तो पूछिए कि पराली ना जलाने का जो पैसा देना था वो मोदी जी ने दिया ही नहीं। सत्रह नवंबर, चौदह नवंबर 2020 को गिरफ्तार, 17 अप्रैल 2021 को जमानत और 24 अप्रैल 2021 को पहली बार बीजेपी सरकार ने इंटरपोल को चिट्ठी लिखी। स्मॉग जो है, जो भिन्न-भिन्न कारणों से है वो, और स्नूट, ये दोनों कारण है और इसके लिए वो खुद जिम्मेवार है। हिंदुस्तान का bitcoin का 75 वर्ष का सबसे बड़ा घोटाला आपके समक्ष हम लेकर हाजिर हैं। स्वाभाविक तौर से एक्टर्स और विलेन दोनों भारतीय जनता पार्टी के प्रांत में हैं। आज दुनिया में, देश में एक bitcoin की कीमत 51 लाख रुपया है। मैं फिर दोहराता हूं, आज के दिन एक bitcoin की कीमत हिंदुस्तान की करेंसी में 51 लाख रुपया है, उससे थोड़ा सा ज्यादा। अगर मैं संक्षिप्त में इसे हिंदी में कहूं और मैं तफसील आपको दूंगा, हिंदुस्तान का आज तक का सबसे बड़ा bitcoin घोटाला जो अंतर्राष्ट्रीय 14-15 मुल्कों में जिसके तार जुड़े हैं, वो घोटाला सामने आ गया है। हेराफेरी, सबूतों को दबाने की साजिश, हर चीज पर पर्दा डालने का षड्यंत्र, षड्यंत्रकारी कोशिशें कि वो समाचार पत्रों और एजेंसियों को ना पता चले, ये सारी षड्यंत्रकारी कोशिशें सत्ताधारियों के द्वारा की जा रही हैं। यहां तक कि इंटरपोल तक को सूचित नहीं किया गया, एनआईए, ईडी और एसएफआईओ को भी सूचित नहीं किया गया। कर्नाटक की भारतीय जनता पार्टी की सरकार इस अंतर्राष्ट्रीय तथाकथित bitcoin घोटाले की जांच करने की बजाय उस पर पर्दा डालने का प्रयास कर रही है। एक केस में गिरफ्तार किया, जैसे ही चौदह दिन की कस्टडी खत्म हुई, एक और केस दर्ज किया, उसमें गिरफ्तार कर लिया। जैसे ही उसकी बारह या चौदह दिन की कस्टडी खत्म हुई, अगले केस दर्ज किया, अगले में गिरफ्तार कर लिया। और इस प्रकार से सौ दिन तक उसे कस्टडी में रखा गया। तीसरा तथ्य, इन सब बातों के बावजूद भी 17 अप्रैल 2021 को, यह डेट बड़ी महत्वपूर्ण है, इस श्री कृष्णा को तथाकथित हैकर को अदालत से बेल दे दी गई और कर्नाटक की बीजेपी सरकार ने उसको कहीं चुनौती ही नहीं दी। इस तथाकथित हैकर श्री कृष्णा ने मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट बैंगलोर के पास ये एक स्टेटमेंट दिया। It's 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 touted as my voluntary statement. मैं इसकी प्रतिलिपि आपको भेज रहा हूं। ये दिसंबर 2020 में दी गई, इस पर सबके दस्तखत हैं पर तिथि नहीं है, इसलिए मैंने तिथि नहीं लिखी। गिरफ्तारी हुई कब? 14 नवंबर 2020 को। इंटरपोल को चिट्ठी लिखी कब पहली बार? 24 अप्रैल 2021 को, पांच महीने बाद, जब वो 17 अप्रैल 2021 को रिहा ही हो गया था। सत्रह नवंबर, चौदह नवंबर 2020 को गिरफ्तार, 17 अप्रैल 2021 को जमानत और 24 अप्रैल 2021 को पहली बार बीजेपी सरकार ने इंटरपोल को चिट्ठी लिखी, वो भी सीबीआई के लियाजन ऑफिसर को, कि आप जितनी इंटरनेशनल फाइनेंशियल एजेंसीज हैं उन्हें इंफॉर्म कर दें। पांच महीने इंतजार किया। सीबीआई को, एनआईए को, एसएफआईओ को। मैं एनआईए का नाम इसलिए ले रहा हूं कि बार बार मोदी सरकार ने यूनाइटेड नेशंस में कहा है कि bitcoin जो है उसका इस्तेमाल कई भारत विरोधी संस्थाओं, व्यक्तियों, समूहों के द्वारा किया जाता है। दोस्त, सबसे पहले तो मैं ये नहीं कह सकता कि ये उसके वॉलेट से ट्रांसफर हुए। मैंने कहा कि ये संयोग है या प्रयोग, अगर मैं मोदी जी की भाषा का इस्तेमाल करूं तो ये बताएं मोदी जी, ये संयोग है या प्रयोग कि जो व्यक्ति कह रहा है कि उसने अगस्त दो 2016 को बिटफिनेक्स के bitcoin चुराए थे और उन्होंने कहा कि एक लाख बीस हजार के हमारे bitcoin चोरी हुए हैं, एम्स्टर्डम में शायद एफआईआर दर्ज है उनकी। जब ये व्यक्ति कस्टडी में है, 2016 से 2020 तक कुछ नहीं होता। उन दो डेट्स पे जब वो कस्टडी में है, 704 मिलियन डॉलर के बिटकॉइंस ट्रांसफर होते हैं। आपको जैसा मैंने बताया, bitcoin जो है या क्रिप्टो करेंसी जिसे हम कहते हैं, ये अनोनिमस है, तो आप कभी ये नहीं बता सकते, उसका केवल नंबर है, वो कहां से कहां जा रही है उसकी यही गुप्तता है। That's the secrecy of it. That's why it's bitcoin and not currency which transfers through the regular cash cheque channels.
पर इसमें यह लिखा है साफ कि ये वो स्टोलन फंड्स हैं, because her bitcoin पे नंबर है। सरकार बदल गई, आपने धोखे से सरकार बना ली, और 20 अगस्त 2019 से 28 जुलाई 2021 तक बसवराज बोम्मई साहब होम मिनिस्टर थे। इस व्यक्ति को गिरफ्तार कब किया गया? 14 नवंबर 2020 को। तब तो बो-, बोम्मई साहब थे, पहले येदियुरप्पा साहब चीफ मिनिस्टर थे, बोम्मई साहब उनके गृह मंत्री थे। आज बसवराज बोम्मई जी खुद, अ, काफी देर से, अ, मुख्यमंत्री हैं। आप क्या कर रहे थे? क्योंकि मैं आपको जानता हूं, ये एक बात है, मैं आपके साथ bitcoin का धंधा कर रहा हूं, ये दूसरी बात। हम तो कह रहे हैं आदरणीय बोम्मई साहब, आपकी भी रेप्यूटेशन स्टेक पे है, हम आपकी इज्जत करते हैं, आपका सम्मान करते हैं, पर यहां तो आपकी लापरवाही, अनदेखी या क्या है उस पर भी आपकी रेपुटेशन पर शक उठ रहा है। इसलिए आप ही को खुद चाहिए कि यह पूरा मामला भारत सरकार को लिखें, आरबीआई को लिखें कि सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज की देखरेख में एक स्पेशल एसआईटी बनाई जाए, जिसमें बेंगलोर का भी एक पुलिस अधिकारी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, जिसमें आरबीआई का अधिकारी भी हो, जिसमें इंटरपोल के अधिकारी हो, जिसमें इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल अप्रेजर्स और एक्सपर्ट हो, और उसकी जांच हो जाए। 704 मिलियन डॉलर की राशि थोड़ी नहीं होती। और अगर बेंगलोर में कुछ ऐसा हो रहा है, वहां से कुछ ऐसा हो रहा है, तो इसकी जांच करवाना उनका धर्म और कर्तव्य है। तो इसलिए उन्हें खुद को भी यह सोचना चाहिए कि कहीं शक की सुई उनके दरवाजे पर तो नहीं आ टिकी। इसलिए उनको अपने आप को पाक साफ करने के लिए यह जरूरी है। हमें तो इस बारे में अचंबा है, आश्चर्य है। यह बयान अपने आप में चौंकाने वाला है। आप बताइए, इतना बड़ा घोटाला हो जाए bitcoin का, देश का सबसे बड़ा आजादी के बाद जब से bitcoin शुरू हुआ होगा, और प्रधानमंत्री कहें कि आप कुछ नहीं, आप आराम करिए, मौज करिए, क्या यह कर्तव्य है प्रधानमंत्री और देश के गृह मंत्री का? हमें तो बहुत आश्चर्य है। और प्रधानमंत्री जी, अब तो बहुत सारे तथ्य सामने आ गए हैं, इसलिए अपनी बात पर पुनर्विचार करिए, सबकी भूमिका की जांच करवाइए समेत बोम्मई साहब के। कोई पुलिस अधिकारी हो, कोई और अधिकारी हो, कोई सफेद पोश हो, हैं तो आप ही के लोग सब, करवाइए सबकी जांच। आदरणीय मित्र, मैं असम के हमले में जो हमारे ऑफिसर और सैनिक शहीद हुए हैं, उनके परिवारों के साथ अपनी संवेदनाएँ भारतीय राष्ट्रीय congress की ओर से व्यक्त करता हूँ। और वो असम हो या कश्मीर, हमारी सीमाओं पर आए दिन उग्रवादी, पाक समर्थित उग्रवादी या दूसरे मुल्कों से आ रहा उग्रवादी, वो आए दिन हमले कर रहे हैं। ये गंभीर चिंता का विषय है। आंतरिक और बाहरी सुरक्षा गंभीर चिंता का विषय है। भारत सरकार को इसका संज्ञान लेकर उचित और कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए और उच, उचित नहीं कड़े से कड़ा जवाब देना चाहिए कि दो रुपया लीटर हाल में ही congress की सरकार ने वहाँ कम किया था। अभी भी महँगा है, मैं मानता हूँ। और मैंने कई बार ये आपको बताया कि पचासी प्रतिशत टैक्स का कंपोनेंट या कीमत वो एक्साइज शुल्क है। मैं आपको फिर याद दिलाऊं, तीन रुपया छप्पन पैसे प्रति लीटर डीजल पर केंद्रीय एक्साइज ड्यूटी थी जब congress ने सरकार मोदी जी से, मोदी जी को दी। आज वो कम करने के बाद भी 28 रुपया प्रति लीटर है। नौ रुपया अड़तालीस पैसे प्रति लीटर एक्साइज शुल्क पेट्रोल पर था, आज वो कम करने के बाद भी 27 रुपया लीटर है। सो आप हर पेट्रोल और डीजल, अगर आप मोदी जी को ये कह दें, हम भी उनकी तारीफ करेंगे कि वो 2014 के बराबर एक्साइज शुल्क कर दें तो 35 रुपया लीटर डीजल और 45 रुपया लीटर पेट्रोल पूरे देश में हो जाएगा, किसी प्रांत को कुछ कहने की जरूरत ही नहीं। फिर भी राजस्थान सरकार भी क्या राहत दे सकती है, इस पर सहानुभूति तरीके से विचार करेगी। आदरणीय साथी, दिल्ली अब एक गैस चेंबर बन गई है। दिल्ली में दम घुट रहा है। दिल्ली में AQI 500 हो गई है। 100 सिगरेट आप पिए, इस प्रकार का माहौल है अगर आप बाहर हवा में सांस लें तो। मैं धन्यवादी हूँ कि आप अपनी जान हथेली पर रखकर आप इस प्रेस वार्ता में आए। केंद्रीय पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने कल शाम को ही एडवाइजरी जारी की थी कि घर से बाहर मत जाइए। इसके लिए कौन जिम्मेवार है? मोदी जी और केजरीवाल साहब। पर वो दोनों एक दूसरे पर इल्जामात लगाएँगे, दिल्ली को पोल्यूशन फ्री नहीं बनाएँगे। कहीं ना कहीं योगी जी और खट्टर साहब भी जिम्मेवार हैं दिल्ली के इस मौजूदा हालात के लिए। और किसान पर इल्जाम लगाने की बजाय उन सब मित्रों को जो किसानों पर इल्जाम लगाते हैं, सरकार से यह तो पूछिए कि पराली ना जलाने का जो पैसा देना था वो मोदी जी ने दिया ही नहीं। जो आपने नए पावर प्लांट्स लगाने थे पराली से बिजली बनाने के, वो आपने लगाए ही नहीं।
जो आपने दूसरे एनवायरमेंटल पोल्यूशन कंट्रोल मेजर्स लेने थे वो आपने लिए ही नहीं। और पराली तो एक बहुत छोटा कंपोनेंट है। स्मॉग जो है, जो भिन्न भिन्न कारणों से है, वो और स्नूट, ये दोनों कारण हैं और इसके लिए वो खुद जिम्मेवार हैं। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।